ROYALCHALLENGERSBANGALORE ने बीती रात बड़ा ही धमाकेदार तरीके से मैच नंबर तेरह अपने नाम किया। ये इनके सीजन की दूसरी लगातार जीत है, जिस जीत के हीरो रहे दिनेश कार्तिक। इन्होंने लगातार तीसरी बार नाबाद रहते हुए टीम आरसीबी के लिए मैच फिनिश करके दिया। कोलकाता के मुकाबले में बेहतरीन तरीके से जीत दिलाई थी आखिरी कुछ गेंदों पर रन बनाकर, तो यहाँ पर भी इन्होंने रन बनाकर बहुत ही खराब सिचुएशन से टीम आरसीबी को इस मैच में जीत दिलाई। टीम का सेलिब्रेशन ही बताता है कि उनके लिए जीत कितनी इंपॉर्टेंट थी। दिनेश कार्तिक ने राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ नाबाद चौवालीस रन बनाए। कार्तिक ने अपनी तेईस गेंदों की पारी में सात चौके वे एक बहुत ही लंबा छक्का लगाया। उनकी शानदार पारी की बदौलत आरसीबी ने चार विकेट से रोमांचक जीत हासिल करी। कार्तिक ने इस मैच के दौरान शाहबाज अहमद के साथ छठे विकेट के लिए सड़सठ रनों की यानी कि सड़सठ रनों की पार्टनरशिप की। कार्तिक तेजी से रन जुटाने की रणनीति के साथ ही क्रीज पर कदम रखे थे, यानी कि उनका इंटेंशन ऐसा नहीं था कि मैच को आखिरी ओवर तक लेकर जाना, उन्होंने शुरुआती ओवर से अटैक करना शुरू कर दिया। उन्होंने चौदह यानी कि चौदहवें ओवर में Ravichandran Ashwin की गेंद पर एक छक्का लगाया और तीन चौके जड़ दिए। अश्विन ने उस ओवर में कुल इक्कीस रन बनाए थे। इसके बाद कार्तिक ने Navdeep Saini और Prasidh Krishna के ओवर में भी शानदार चौके लगाकर टीम को जीत के पास पहुंचाया। Prasidh Krishna के साथ पहले भी खेल चुके थे कोलकाता नाइट राइडर में, जिसके दम पर दिनेश कार्तिक को मदद मिली। बात करें इस मुकाबले की तो कोलकाता को तो हराया ही था, तो वहां पर इस मुकाबले में राजस्थान को हराकर बहुत बड़ी जीत दर्ज करी, क्योंकि राजस्थान अभी तक दोनों मुकाबले अपने पिछले जीती थी। इस मुकाबले में हरा पाना उन्हें कठिन नजर आ रहा था, लेकिन उसी को पॉसिबल कर दिया दिनेश कार्तिक ने। जब दिनेश कार्तिक की मैदान पर एंट्री होती तब तक टीम बहुत ही खराब सिचुएशन में फंस चुकी थी। जहां पर बात करें डेविड विले की विकेट के बाद हमने देखा शेरफन रदरफोर्ड भी कुछ ज़्यादा कमाल नहीं कर पाए। तेरहवें ओवर की तीसरी गेंद तक टीम का स्कोर सत्तासी यानी कि सत्तासी रन था पांच विकेट के नुकसान पर। इसके आगे का काम खुद शाहबाज अहमद और दिनेश कार्तिक ने किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए राजस्थान ने एक सौ उनहत्तर यानी कि एक सौ उनहत्तर रन बनाए थे, जिसमें सैंतालीस गेंदों में सत्तर रन Jos Buttler, Devdutt Padikkal ने उनतीस गेंदों में सैंतीस रन और हेटमायर ने इकतीस गेंदों में बयालीस रन नाबाद रहते हुए बनाए थे। लेकिन Bangalore की तरफ से फैफ डु प्लेसिस ने बीस गेंदों में उनतीस, अनुज रावत ने पच्चीस गेंदों में छब्बीस, शाहबाज अहमद ने छब्बीस गेंदों में पैंतालीस यानी पैंतालीस रन चार चौके तीन छक्के की बदौलत। तो दिनेश कार्तिक ने तेईस बॉल में चौवालीस रन सात चौके एक छक्के एक सौ इक्यानवे का स्ट्राइक रेट और नाबाद रहते हुए बनाए। बात करें दिनेश कार्तिक की तो दिनेश कार्तिक ने पिछले दो मुकाबलों में भी आरसीबी के लिए शानदार प्रदर्शन किया था। पंजाब किंग्स के खिलाफ उन्होंने कार्तिक ने चौदह गेंदों पर नाबाद बत्तीस रन बनाए थे। वहीं कोलकाता नाइट राइडर के खिलाफ भी उन्होंने सात गेंदों पर चौदह रन बनाए थे। तो वहीं बात करें इस तरीके से कि कार्तिक ने बगैर आउट हुए अभी तक नब्बे रन बना दिए आईपीएल दो हज़ार बाईस के सीजन में और बहुत ही बेहतरीन फिनिशर की भूमिका अदा कर रहे हैं। दिनेश कार्तिक को आईपीएल दो हज़ार बाईस की नीलामी में ROYALCHALLENGERSBANGALORE ने पाँच करोड़ पचास लाख रुपए में खरीदा था। पिछले सीजन में कार्तिक कोलकाता नाइट राइडर टीम का हिस्सा थे। दिनेश कार्तिक ने अब तक दो सौ एक आईपीएल मुकाबले खेले हैं, जिसमें 25 से ज़्यादा की एवरेज के साथ उन्होंने 3848 रन बनाए हैं। इस दौरान उनके बल्ले से 18 अर्धशतकीय पारी निकली है। दिनेश कार्तिक साल 2019 के विश्व कप में निराशाजनक प्रदर्शन के बाद भारतीय टीम से बाहर चल रहे हैं। कार्तिक ने टी में एक फिनिशर के रूप में काफी अच्छा काम किया था। साल 2018 में आयोजित निदाहास ट्रॉफी के फाइनल में कार्तिक ने आखिरी ओवर में चमत्कारी बल्लेबाजी कर टीम को जीत दिलाई थी, जो कि असंभव था। और आरसीबी और RR rr ka match भी असंभव था आरसीबी की जीत के लिए, लेकिन वहां पर आरसीबी ने जीत दर्ज करी थी बहुत ही बेहतरीन तरीके से। Next9sports की रिपोर्ट। और इस मैच में भी player of the match Dinesh Karthik बने उनकी अपनी बल्लेबाजी के लिए।